नमस्कार, मैं रचना शर्मा Chardikla Time TV देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत करती हूं। आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश के समाचार। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की गारंटी पर यूपी को यकीन और भारत को भरोसा है, क्योंकि मोदी केवल सपने नहीं बुनते, हकीकत बुनते हैं, इसलिए लोग बार बार मोदी जी को चुनते हैं। मेरठ में केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान के मैदान में आयोजित चुनावी जनसभा में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के घटक दलों राष्ट्रीय लोकदल, अपना दल, निर्बल शोषित, इंडियन हमारा आम दल और सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्षों के साथ मंच साझा करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्य में लोकसभा चुनाव अभियान की शुरुआत की। पीएम मोदी ने मेरठ से चुनावी शंखनाद करते हुए भाजपा सरकार की उपलब्धियां गिनाई। इस मौके पर सीएम yogi adityanath ने कहा कि यह देश मोदी की गारंटी पर विश्वास करता है। मोदी की गारंटी का मतलब बारह करोड़ किसानों के लिए पीएम किसान सम्मान निधि, चार करोड़ गरीबों को आवास, दस करोड़ गरीबों के घर में रसोई गैस का सिलेंडर, बारह करोड़ घरों में शौचालय की व्यवस्था, अस्सी करोड़ गरीबों को फ्री राशन, साठ करोड़ गरीबों को पांच लाख की स्वास्थ्य बीमा का कवर। योगी ने दावा किया कि मोदी की गारंटी के कारण यह देश एक स्वर में बोल रहा है, एक बार फिर मोदी सरकार।
इस क्षेत्र में पिछले दस वर्ष के अंदर जो परिवर्तन हुआ है, यह क्षेत्र इस बात का गवाह है। समाजवादी पार्टी और कांग्रेस की सरकारों के समय इस क्षेत्र ने उनकी दंगा पॉलिसी को झेला है, उनके कर्फ्यू के उन यातनाओं को झेला है। और बहनों भाइयों, जब भी ये समाज जाति के नाम पर बटा होगा, तमाम परिवारवादियों के माध्यम से समाज को बांटने का कुछ ही चेष्टा होगी, उसका खामियाजा ये दंगावादी और कर्फ्यूवादी लोग उठा करके न केवल आपकी आजीविका पर प्रहार करेंगे, बेटी और व्यापारियों की सुरक्षा पर प्रहार करेंगे, बल्कि इनके माध्यम से यहां के विकास को बाधित करने का भी प्रयास होगा। आज यही कारण है, एक तरफ भारतीय जनता पार्टी और सहयोगी दल प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में देश को विकसित भारत की इस परिकल्पना को साकार करने के लिए पूरी मुस्तैदी और मजबूती के साथ कार्य कर रही है, तो दूसरी तरफ वे विभाजनकारी ताकतें परिवारवाद और जातिवाद के आधार पर सामाजिक ताने बाने को छिन्न भिन्न करने का कार्य भी कर रही हैं। ये चुनाव मात्र चुनाव नहीं है, ये चुनाव उन लोगों को फिर से सही जगह दिखाने का समय है जिन लोगों ने सामाजिक ताने बाने को छिन्न भिन्न करने का कार्य किया है।
जब मोदी पूरी ताकत से भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है, तो इन लोगों ने मिलकर एक इंडी गठबंधन भी बना लिया है। इनको लगता है कि मोदी इनसे डर जाएगा, लेकिन मेरे लिए मेरा भारत मेरा परिवार है, मेरा भारत मेरा परिवार है। मैं अपने देश को भ्रष्टाचारियों से बचाने के लिए जो कदम उठाए जा रहे हैं, उनके खिलाफ एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रही हूं।
ए I am I am प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने गैंगस्टर से नेता बने मुख्तार अंसारी के गाजीपुर स्थित आवास का दौरा किया, जिसकी कार्डियक अरेस्ट से मौत हो गई थी। वहीं ओवैसी ने मुख्तार अंसारी के इस तरह जेल में मौत हो जाने को लेकर सवाल उठाए और मुख्तार अंसारी के बेटे समेत अन्य परिजनों को भी सांत्वना दी। उन्होंने अंसारी की मौत पर दुख जताया और कहा कि आज हम मृतक मुख्तार अंसारी के घर गए और उनके परिवार को श्रद्धांजलि दी। इस कठिन समय में हम उनके परिवार, समर्थकों और प्रियजनों के साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि इंशाअल्लाह इस अंधेरे को चीरकर रोशनी आएगी। अगर आप फिरौन हैं तो मूसा भी जरूर आएंगे। लोकसभा चुनाव को लेकर देश भर में तैयारियां तेज हो गई हैं। चुनाव को देखते हुए जहां एक तरफ भारतीय जनता पार्टी अपने ताबड़तोड़ प्रचार अभियान में जुटी हुई है, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस ने भी इस दिशा में अपने कदम बढ़ा दिए हैं। कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश में अपने स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी कर दी है। इस लिस्ट में चालीस नाम शामिल हैं। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के पहले चरण में उन्नीस अप्रैल को मतदान होना है। यूपी में पश्चिम उत्तर प्रदेश की आठ सीटों पर पहले चरण में मतदान है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश के लिए स्टार प्रचारकों की सूची में मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा, डी के शिवकुमार, दिग्विजय सिंह, सचिन पायलट और अन्य नेताओं को शामिल किया है। वहीं कांग्रेस की उत्तर प्रदेश की स्टार प्रचारकों की लिस्ट में मध्य प्रदेश से दिग्विजय सिंह का नाम शामिल है, जबकि कमलनाथ का नाम इस लिस्ट में नहीं है। यूपी में सात चरणों में लोकसभा चुनाव होगा। उन्नीस अप्रैल को पहली वोटिंग और चार जून को नतीजे आएंगे। उत्तर प्रदेश में सीतापुर जिले के थाना मिश्रिख क्षेत्र अंतर्गत होली परिक्रमा में शामिल होने आए हरदोई जिले के महंत की हत्या के मामले में पुलिस ने आरोपी महिला और उसके बेटे को गिरफ्तार कर लिया है। अपर पुलिस अधीक्षक ने इस संबंध में जानकारी देते हुए बताया कि मिश्रिखा होली परिक्रमा मेले में गिरधरपुर उमरारी जिला हरदोई के मनरा महंत परिक्रमा करने आए थे। यह तंत्र मंत्र और झाड़ फूंक का भी काम करते थे। महंत गंगा देवी पत्नी स्वर्गीय छंगालाल निवासी ग्राम फूलपुर के वहां होली पेशकोशी परिक्रमा करने के बाद विश्राम के लिए गए थे, जहां पर उनकी बांका और हंसिया से गंगा देवी ने हत्या कर दी और उसके लड़के सोनू ने बैटरी रिक्शा पर शव को लादकर रूपपुर पलिया के पास फेंक दिया था। महंत और आरोपी महिला पहले से एक दूसरे को जानते थे। महंत तंत्र मंत्र का काम करते थे। आरोपी गंगा देवी को आशंका थी कि महंत ने ही तंत्र मंत्र का प्रयोग करके उनकी बेटी और बहू को घर से भगा दिया था। इसी आशंका के चलते बदले की भावना से उसने महंत की हत्या की घटना को अंजाम दिया था। महिला ने महंत को तीन टुकड़ों में काटा था और बेटे की मदद से ऑटो रिक्शा पर ले जाकर ठिकाने लगाया था। फिलहाल दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। दोनों को कोर्ट में पेश करने के बाद अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। जनपद संभल के थाना बनियाठेर स्थित कस्बा नरौली का हिस्ट्री शीटर उस्मान अपने साथियों के साथ मिलकर लोकसभा चुनाव में खपाने के लिए अवैध शस्त्र बना रहा था। मुंडा पांडे थाना क्षेत्र में बंद पड़े I T I college के कमरे में आरोपी शस्त्र फैक्ट्री चला रहा था। पुलिस ने उसे गिरफ्तार करके अवैध शस्त्र फैक्ट्री का पर्दाफाश कर दिया है। पुलिस को सूचना मिली थी कि थाना मुंडा पांडे क्षेत्र में बंद पड़े I T I के भवन में अवैध शस्त्र बनाने के लिए फैक्ट्री चल रही है और फैक्ट्री हिस्ट्री शीटर उस्मान निवासी कस्बा नरौली थाना बनियाठेर जनपद संभल चला रहा है और पुलिस की टीम ने छापा मारा तो उस्मान मौके पर ही पकड़ा गया। वहां से तीन तमंचे, अधबने ग्यारह तमंचे, बारह बोर की तीन नाल, बाईस नाल, तीन सौ पंद्रह बोर, दो रेती, एक लोहे काटने वाली आरी, ब्लेड, प्लास, पेचकस, संडासी, लुखानी, बारह बोर के आठ कारतूस, एक खोखा कारतूस, तीन सौ पंद्रह बोर और अन्य शस्त्र बनाने के उपकरण बरामद हुए हैं। पुलिस ने उस्मान के पास से बाइक और तीन सौ दस रुपए मोबाइल फोन भी बरामद कर लिया है। पूछताछ में आरोपी ने बताया कि लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसमें लोग तमंचों की मांग करते हैं। मांग के अनुसार ही तमंचे बनाकर दिए जाते हैं। एक तमंचा तीन से साढ़े तीन हजार रुपए में बिकता है। पुलिस ने आरोपी उस्मान के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर उसे कोर्ट में पेश किया, जहां से उसे जेल भेज दिया गया है। उत्तर प्रदेश की हाई प्रोफाइल अमेठी सीट पर भारतीय जनता पार्टी के जीत का परचम लहराने के लिए केंद्रीय मंत्री और सांसद स्मृति ईरानी ने मोर्चा खोलते हुए मतदाताओं को साधने के क्रम में मुस्लिम समाज के हजारों लोगों से मुलाकात की। इस दौरान केंद्रीय मंत्री ने मुस्लिम समाज के लोगों को भगवा अंगवस्त्र से सम्मानित किया। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने मैदान मवई स्थित अपने आवास पर संसदीय क्षेत्र के मुस्लिम समाज से आए हुए हजारों लोगों से मुलाकात की। स्मृति ईरानी से मिल जहां मुस्लिम समाज के लोग गदगद दिखे, वहीं सभी ने एक स्वर से मोदी और योगी सरकार की नीतियों के साथ ही अमेठी में बिना किसी भेदभाव के सभी वर्गों के लिए हुए कार्यों के लिए स्मृति ईरानी की सराहना की। इस दौरान ईरानी ने आए हुए लोगों को अंगवस्त्र देकर सम्मानित किया। स्मृति ईरानी पिछले चार दिनों से अपने संसदीय क्षेत्र में हैं। अपने निजी आवास पर बूथ अध्यक्ष और शक्ति केंद्र संयोजकों के साथ बैठक करने के साथ सभी वर्गों के लोगों से मुलाकात की। आवास पर पूरे संसदीय क्षेत्र से मुस्लिम समाज के लोग बड़ी संख्या में पहुंचे और स्मृति ईरानी से मुलाकात कर अपने मन की बात कही।
उत्तर प्रदेश में अप्रैल महीने की शुरुआत भीषण गर्मी से होने जा रही है। एक अप्रैल को यानी आज प्रदेश में मौसम शुष्क रहने वाला है। हालांकि इस दौरान पश्चिमी और पूर्वी यूपी में कुछ जगह पर दिन के समय तेज हवाएं चलने के आसार हैं। उसके बाद अगले हफ्ते भर तक कहीं भी तेज हवा चलने की संभावना नहीं है, न ही बारिश को लेकर कोई अलर्ट है। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में पांच अप्रैल तक मौसम में कोई बदलाव नहीं होने की वजह से गर्मी ठीक ठाक होने की उम्मीद है। मौसम विभाग की माने तो एक अप्रैल को प्रदेश के पश्चिमी हिस्सों में मौसम शुष्क रहने की संभावना है। इस दौरान पूर्वी यूपी में भी मौसम साफ रहने के आसार हैं। हालांकि इस अवधि में प्रदेश के दोनों ही हिस्सों में दिन के समय कहीं कहीं पर पच्चीस से पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तेज हवाएं चलने का अलर्ट जारी हुआ है। इसके साथ ही दो अप्रैल को पश्चिमी और पूर्व उत्तर प्रदेश में मौसम शुष्क रह सकता है। तो ये थे उत्तर प्रदेश के समाचार और नए समाचारों के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Chardikla Time TV और मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।